आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे फ्रेंकन रोम के बारे में जो की एंडुए 9.0 पाई के ओपर बेस्ट है मैं आपको बताऊंगा क्या-क्या फीचर्स उसके अंदर काम कर रहे हैं और कैसे इस रोम को आप अपने फोन के अंदर इसली इंस्टॉल कर सकते हैं तो इस वी आपको बैल का आप क्लिक की जिए उसको क्लिक किई ताकि आने वादे देलों में आपको हमारे सारी नाटिफिकेशन यानि सारी अपडेट्स की नोटिफिकेशन मिलते तो चलिए बिना देरी करते हुए शुरू करते है तो दीए कुछ आपको इस तरीकर लुक आपको इस रोन को देखने को मिलता है नीचे आपको Google का सर्च वार विजित मिल जाता है जिसमें Google Assistant का आइकन भी देखने को मिलता है उसके आपको डॉग आइकन उपर एक विजेट औ और यहां उसे सक्तों कि कुछ मिलते हैं जिसके एसेंस कलर्स को आप चेंज कर सकते हैं और छोटे-ःमोटे काफी सारे चेंजर इसके नितर कर सकते हैं और सरके सारे क्योंग क्र शेंगोई सेटिंग में दिखा रहता हूं कि कौन सा वर्जिन है यह तो यह देखिए यह Android 9 के उपर बेस्ट है आप अपर देख पारे होंगे यह फ्रेंकन रोम पाई यानि Android पाई 9.0 वर्जिन आपको 5th of December 2018 का देहने को मिलता है जो की लेटस है इस साइम पे तो यह इसका अब बागी चीज़ें और देख लेते हैं सिस्टम के पेज पर आपको जेस्टिस मिल जाते हैं इसमें आप Android पाई के जेस्टिस को इनेबल कर सेते हैं अगर आप इसको डिसेबल कर देंगे तो एडवांस के सेटिंग्स पे जाएंगे आपको Camera2API का फीचर मिल जाता है जो कि अच्छी बात है कि आपको को इपने फोन को रूट करने जरूरत नहीं है गूगल के इंस्टॉल करने के लिए सिर्फ इसको आप इनेबल करेंगे और अपने फोन को रिबूट करेंगे उसके के मैं Camera2API की बात कर रहा था तो हम ने इसके अंदर Google Pixel 3 का जो बेस्ट कैमरा माना जाता है उसको इसको इंस्टॉल करका यह वो कैमरा है देखी आपको मोर के अंदर फोटो स्पेस, लो मोशन, नाइट मोड सारे मिल जाते हैं जो कि अच्छी तरीक से काम कर रहे हैं मैं इसक स्पीकर पर फोन को डाल देता हूं तो यह कि फोन करने में कोई दिक्क्र में आ रही है फोन स्वेरा ठीत तरीके से चल रहे हैं अब आगी कुछ और चीजे में सेटिंग लेते हैं और आपको क्या कर देखने के बिलता है सारा लेयाउट आपको एंडर 9.0 पाई का देखने क सेटिंग आप इनके पर टैप करेंगे कि आपको कफे सार अप्शन में लें जैसे क्लॉक सेटिंग साब कौन सी क्लॉक्स चाहिए कि सब्सक्राइब कर सकते हैं अब इसके अंदर जाके हार्वेयर बटन नाइविकेशन बार को आप जिस तरीकी से मोडिफाइए करना की साथ बैटरी में आपको बैटरी में इनेजर क्लेह को मिल जाता है हम अपकर बैटरी wooden करने च्टार्ट ओबनिया, उसको बद efterिक बैटरी में आपको लोगचान घुंच 23 देहनों फाट पूरा जो डार्क हो रुख रुखा है हमने क्यों टोगल्स उनको भी देखिपाएंगे आप थोड़ा सा फिल देख रहे होगा वह भी आप सेटिंग्स में जाके जो है चेंज कर सकते हैं डिस्प्ले में आप जाएंगे डिस्प्ले में एडवांस में जाके आप नीचे को आप यहां से चेंज कर सकते हैं अब हम और इंज चाहिए तो आप इंग लिए थोड़ी दिर में जो ही इस्टार्ट हो जाएंगे उसी तरीके से आपके यह दिखिए यह थोड़ा से ट्रांस्परेंट से लुक देख पा रहे होंगे बैग्ड़ांड में उसको मैंने कैसे कि है वो मैं आपको दिखा जिता हूँ उसके लिए आपको क्या करना है अपने लइब के फिचर पर पर जाना है लार्प पर जो सेट्ट का फिचर पर जैट्टर तरीकरें से ऊबंघे तो तो आप जो फूल कर देंगे तो आप जो च्छी खतम हो जाती है तो इस तरीके से आप यहां से इसकी ट्रांस्परेंट्सी को भी यहां पर एडजस कर सकते हैं तो यह फीचर भी आपको उसके अंदर डिजिटल वेल बिंग का फीचर देखने को मिल जाता है जो कि ठीक तरी कि से काम कर रहा है स्क्रींग भूप पैटर्न और फिंकर प्रिंगरंट का फीचर भी रहे हैं तो यह वाद यह पछी आप इसके ऐनदर एग्वाट का किहल पाते हैं वह को दिखा देता हूं वह व्य को यह दिखेंग स्कीन के अपर आपके स्कीन के अवह पर अपके ड्राफि तो वो बना कर देता है तो आप मुस्टली सभी चीजें देख चुके हैं बाकि आपको इसकेंदर एक्स्ट्रा कोई फालतू के अप्लिकेशन देखने को नहीं मिलते हैं तो बात करते हैं इसको इंस्टॉल करना इसको इन्स्टॉल करने के लिए आपको इसकेंदर क्रव खुए उसकेंदर को यूजह नहीं मैं दिखा देखने हैं कि मैं डाल भूगा नीचे डिस्क्रिशन में यह आपका फ्रेंकन रोम के फाइल होगी 715 MB की साथ ही साथ यह ओपन जी अपस की फाइल है इन तीनों फाइलों को सेव कर लेंगे और उसके बाद फोन को हम सीच आफ करने के ताकि हमारा फोन जो है TWRP कस्टम रिकावरी पे अब जरूर ले लीजिएगा तो यह देखिए TWRP की होम स्क्रीन हमारे फोन पर आ चुकी है थोड़ी दिर में आपके सामय सारे आप्शन्स आते हैं अब वाइप पर जाएंगे एडवांस वाइब डालवी कैश कैस तार्टा सिस्टम वेंडर सब को स्लेट करके वाइप कर द कर लेते हैं तो यह दिखिए रूंप फाइल होगी है इस अगर आप और आप किसी पाई रॉम के उपर है तब आपको फॉर्मेट डाटा करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप अगर और और यो रोम से पाई रोम पर आ रहे हैं आप फॉर्मेट करने के बाद आपको एक स्क्रीन आएगी उसके अपर कोई भी पास्वर्ट काम नहीं करेंगा तो वापिस आपको TWRP पे आके वाइप फॉर्मेट डाटा और टाइप एस करना बढ़ेगा तो वह उन्हीं लोगों के लिए है जो और यो रोम से आरें जो पाई रोम पे हैं उनको करने हैं तो उनका इ पर जो है रोम की बूट स्कीन आएगी दैट मेंज की रोम को आपने सक्सेफुली इंस्टोर कर गया है तो अब देख पाएंगे आपके सामने स्प्लैश स्क्रीन है थोड़ी जिर में बूट स्कीन आती है और उसके बाद आपको सामने सेट अप पे जाएगा आप सारी जों बंदा आप होगा और ऐसे वीडियो अबडेट के प्लीज चैनल को सब्क्राइब जरू कर लें बेल की नोडिफिशन आइकन को प्रेस करना ना बुलें और लाइक कमेंट शेर करते जाएं तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तर तक के लिए टेक केर एंड बाबा औरे ओः लाएं